लोकसभा चुनाव के रण से पहले सपा और बसपा की रार का फायदा बीजेपी उठा सकती है। यूपी में बुआ बबुआ के बीच जारी जंग से तो आसार यही लग रहे हैं। एक तरफ लोकसभा चुनाव से पहले विपक्षी दलों के बीच आपसी समीकरण बनाना आसान नजर नहीं आ रहा है, वहीं दूसरी ओर सीट शेयरिंग को लेकर भी पेंच फंसा हुआ है और उस पर अब बबुआ बबुआ की लड़ाई। ये तो सोने पर सुहागे वाली बात हो गई, लेकिन इसका फायदा किसको होगा, आइए जानते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar, मैं हूं आपके साथ रागिनी सिंह राठौर। यूपी में चार बड़ी राजनीतिक पार्टियां हैं, बीजेपी, सपा, बसपा और congress, जिनमें खींचतान अक्सर देखने को मिलती है। वहीं लोकसभा चुनाव को लेकर मोदी विरोधी गठबंधन तैयार हुआ है, जिसमें सपा और congress शामिल हैं और अब चर्चा है कि बसपा भी शामिल हो सकती है, लेकिन सपा इससे के विरोध में है, जिस कारण सपा-बसपा में जंग जारी है और बीच में फंसी है congress. लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि एक दूसरे को पीछे खींचने के चक्कर में बीजेपी बाजी मार जाए, क्योंकि यूपी की राजनीति में ये आम बात है और सपा-बसपा की रार में कई बार बीजेपी ने पासा पलटा है। आजमगढ़ लोकसभा उपचुनाव इस बात का एक बड़ा उदाहरण है। Mayawati के दलित मुस्लिम फॉर्मूले ने सपा के खाते से कई वोट छीन लिए, जिसकी वजह से बीजेपी को जीत मिली थी। कहीं लोकसभा चुनाव में भी तो ऐसा नहीं होगा। यूपी में लोकसभा की 80 सीटें हैं। वहीं सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav का दावा है कि वो गठबंधन में रहकर 65 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे और 10 सीटें congress को देंगे और बाकी आरएलडी और चंद्रशेखर आजाद रावण के खाते में। अखिलेश का ये कैलकुलेशन congress को रास नहीं आया, क्योंकि congress को 20 सीटें यूपी में चाहिए, जिसके लिए congress गठबंधन में बसपा की एंट्री चाहती है, जिसके सख्त खिलाफ Akhilesh Yadav हैं। वहीं अब बीजेपी इस लड़ाई में मजे ले रही है, तो कहीं ऐसा ना हो कि आजमगढ़ की तरह लोकसभा में भी बीजेपी दाव मार जाए। खैर, ये तो लोकसभा चुनाव के परिणाम ही बताएंगे। फिलहाल इस स्टोरी में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए AajKiKhabar.